नमस्कार, आप देख रहे हैं newz World India, मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। पिचहत्तर दिन से ज्यादा का समय हो गया है, किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं, लेकिन सरकार जो है जो किसानों को मनाने की पुरजोर कोशिश कर रही है, सोच रही है कि किसी तरह से इस चीज का समाधान निकले, तीनों जो कृषि कानून है उन बिल का कुछ समाधान निकले और किसान जो है ये आंदोलन खत्म कर दें। क्योंकि देखा जाए दो महीने से ज्यादा का समय हो गया है, दिल्ली की सड़कों पर जो ये किसान आंदोलन चल रहा है, किसान लगातार जो है भरी सर्दियों में भी इस आंदोलन को कर रहे हैं और सड़कों पर हैं। पंजाब से शुरू हुए इस आंदोलन ने हरियाणा को भी अपनी जद में लिया और उसके बाद धीरे-धीरे पश्चिमी यूपी को भी अपनी जद में ले रहा है। लेकिन सवाल यही है कि कब तक किसान अपनी मांगों पर अड़े रहेंगे, कब तक सरकार और किसानों के बीच जो बातचीत है वो तय होगी, सरकार कब किसानों की मांगों को मानेगी? क्योंकि इससे पहले भी कई बार बातचीत सरकार और किसानों के बीच हुई थी, लेकिन समाधान कुछ नहीं निकला। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा में किसानों से अपील भी की कि वो जो है वो इस आंदोलन को खत्म कर दें और एमएसपी पहले भी था, अब भी है और आगे भी रहेगा, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा। लेकिन काजोल, सवाल यही है, क्या किसान जो हैं वो प्रधानमंत्री मोदी की इस बात को मानेंगे, इस अपील को मानेंगे जो प्रधानमंत्री मोदी ने कही है?
हम्म, बिल्कुल पारुल, अपील बहुत बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अलग-अलग संबोधन के माध्यम से कर चुके हैं और आज भी राज्यसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर जो राज्यसभा में आज संबोधन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, वाकई वो बेहद ही दिलचस्प था और कहीं ना कहीं उससे ये साफ हो गया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों से अपील कर रहे हैं कि वो अब आंदोलन खत्म कर दें, क्योंकि पारुल जाहिर सी बात है कि आंदोलन को इतना समय हो गया है।
जी। जी। जी।
देखिए, दिल्ली की सीमाओं को पूरी तरह से किसानों ने बांध दिया है, आम जनता बेहद परेशान है, किसान खुद परेशान है।
बिल्कुल।
सर्दी बीत गई, इतनी ठंड में, शीतलहर में वो यूं ही रहे, बरसात उन्होंने देखी, उसके बाद भी उनका आंदोलन खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि उनका जो इस बार मुद्दा है वो बहुत बड़ा है।
जी।
लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उन दलों को करारा जवाब दिया है जो राजनीतिक दल लगातार इस बिल में कमियां निकाल रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पारुल सीधे तौर पर कहा कि आप कमियां तो निकाल रहे हैं, आप ये बताइए कि इसमें हमें क्या ठीक करना चाहिए, हमें क्या ऐड करना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
वाकई ये सवाल बनता भी है और ये जानने वाला भी है कि आखिर जिस बिल को लेकर इतना बवाल हो रहा है इतने महीनों से, उस बिल में क्या कमी है और क्या ठीक किया जाए, ये राजनीतिक दलों को भी बताना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
साथ ही साथ यहाँ पर पारुल देखा जाए, जी
बिल्कुल, बिल्कुल काजोल, क्योंकि जी बिल्कुल, क्योंकि किसानों का सीधे तौर पर कहना है, किसान सरकार की या किसी की भी बात सुनने को तैयार ही नहीं है।
हम्म
वो सीधा ये कह रहे हैं हमें जो है वो बात ही नहीं माननी, ये तीनों कृषि कानून जो है वो वापस ले लिए जाएं।
जी हम्म
तो किसान जो है वो सरकार से बात करने को तैयार ही नहीं है, कोई जो कमी है इस बिल में बताने के लिए तैयार ही नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ इसी मांग पर अड़े हैं, इसी बात पर अड़े हैं, जो तीनों कृषि कानून है उन्हें सरकार वापस ले ले।
देखिए पारुल, बिल्कुल बात सही है और ये समझना बेहद ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आम जनता को भी अब ये लग रहा है कि आंदोलन जल्द से जल्द खत्म होना चाहिए। देखिए, किसानों की समस्या जाहिर सी है बहुत बड़ी है, लेकिन आम जनता को भी परेशानी हो रही है। सरकार भी कहीं ना कहीं अभी क्लू देती हुई नजर आ रही है कि इस आंदोलन को खत्म करने की वो अपील लगातार कर रही है। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साफ तौर पर पहले भी कहा है, लगातार वो कहते आ रहे हैं और अब भी कह रहे हैं कि इस कृषि कानून से जो छोटे किसान हैं उनका भला होगा। देखिए, हमने देखा है कि जो छोटे किसान हैं वो बहुत ही कम संख्या में अब देश में बचे हैं। जो बड़े किसान हैं वो अलग अलग राज्यों से किसान मजदूरों को बुलवाते हैं, उनसे मजदूरी करवाते हैं और इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा उनको पैसे भी नहीं देते हैं और वो काफ़ी परेशान रहते हैं। और वही किसान हैं जो आत्महत्या भी करते हैं। तो उन किसानों के लिए जो कृषि बिल है वो काफ़ी फायदेमंद है, ये कृषि बिल, और होना भी चाहिए। इसके साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये भी कहा है कि इस कृषि बिल से करीब 12 करोड़ किसान जो हैं उनको फायदा होगा। देखिए, पिछली सरकारों पर उन्होंने पलटवार भी किया, हमला भी बोला और कहा कि पिछले किसानों पिछली सरकारों ने किसानों के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं किसान जो हैं, छोटे किसान, देखिए पारुल, यहाँ मैं बात कर रही हूँ सिर्फ छोटे किसानों की, उन्हें फायदा नहीं हुआ है। जो बड़े किसान हैं उन्होंने मुनाफा ले लिया, उन्होंने सब कुछ ले लिया। देखिए, ऋण माफी पिछली सरकार में हुआ था, ये आया था कि ऋण माफ किया जाएगा, लेकिन वो ऋण माफ किसका हुआ? जो बड़े किसान थे। छोटे किसान थे वो यूं के यूं ही बने रहे हैं। तो इससे, इन योजनाओं से, इन बिल से छोटे किसानों को बहुत फायदा होने वाला है। ऐसे में अब ये जानना बेहद जरूरी हो जाता है पारुल कि क्या किसानों की चीज समझ में आएगी या किसान अब आगे इस आंदोलन को जारी रखेंगे, क्योंकि जिस तरह से rakesh tikait लगातार कह चुके हैं कि आंदोलन जो है दो अक्टूबर तक चलने वाला है। आप अंदाजा लगाइए पारुल कि दो अक्टूबर अभी बहुत समय से आने में।
सिर्फ काजोल दो अक्टूबर ही नहीं, rakesh tikait और अन्य किसान संगठनों ने यह कहा है कि दो अक्टूबर ही नहीं, अगर दो साल तक भी इस आंदोलन को चलाना पड़ा तो वो चलाएंगे, वो दिल्ली की सड़कों पर बैठे रहेंगे जैसे पिछले दो महीने से बैठे हैं। सिर्फ दो अक्टूबर की ही बात नहीं है, दो अक्टूबर तो rakesh tikait ने कुछ दिन पहले कहा था, लेकिन अब जो किसान हैं, वो किसान संगठन है, वो लगातार कह रहे हैं दो अक्टूबर ही नहीं, दो साल तक भी इस आंदोलन को चलाएंगे अगर सरकार इसी तरह से अपनी बात पर अड़ी रहेगी और ये बिल वापस नहीं लेगी। क्योंकि सीधी तौर पर बात यही है काजोल कि किसान जो हैं वो सुनने के लिए तैयार नहीं है, वो किसी भी तरह जो है सुन नहीं रहे हैं। वो उनकी सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग है कि इस बिल को वापस ले लिया जाए। सरकार है, सरकार कई तरीके ढूंढ रही है, नए नए तरीकों से उन्हें लुभाने की कोशिश कर रही है, अपील कर रही है ताकि किसान जो है इस आंदोलन को खत्म कर दें, वो मान जाएं। लेकिन किसान जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग पर अड़े हुए हैं कि ये तीनों बिल जो हैं वो वापस लिए जाए, वो तभी अपना आंदोलन जो है खत्म करेंगे।
देखिए पारुल, एक और बात यहाँ समझ लेनी जरूरी हो जाती है कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सीधे तौर पर कहा है कि अफवाहों से बचकर रहें।
बिल्कुल बिल्कुल,
क्योंकि हमने देखा है कि सोशल मीडिया पर अफवाह भी बहुत ज्यादा फैलती है। देखिए, एक अफवाह ये भी आई थी, अब इसे अफवाह कहें या हकीकत, अभी इस पर कुछ कहना थोड़ी सी जल्दबाजी होगी क्योंकि अभी इस पर कुछ भी क्लेरिफिकेशन नहीं आ पाया है।
बिल्कुल।
तीन राज्यों से दूध और सब्जियां बंद कर दी जाएगी, किसान ऐसा कह रहे हैं।
हम्म हम्म।
अब ये अफवाह है कि हकीकत, इस पर अभी कुछ भी क्लियर नहीं हो पाया है। देखिए, अगर ऐसा होता है पारुल, तो ये बहुत ही गलत बात होगी, क्योंकि दूध और सब्जी ऐसी चीज़ है जो हम रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं और दूध के बिना तो शायद भारतीय की सुबह भी नहीं होती है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
जो भारतीय हम जैसे लोग हैं उनकी सुबह भी नहीं होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूध हर किसी के लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है। अगर ऐसा है तो किसानों से यही लगातार आम जनता भी कह रही है कि आप अपने लिए आवाज उठा रहे हैं, आप देश के अन्नदाता हैं, देश के अन्नदाता के बिना देश कुछ नहीं है, क्योंकि हम कृषि प्रधान देश हैं।
बिल्कुल।
80% आबादी हमारी जो है वो कृषि करती है। लेकिन आपको भी समझना होगा कि जिस तरह से आपने दिल्ली को घेरा हुआ है, जिस तरह से आपने दिल्ली में कब्जा जमाया हुआ है, उसको अब थोड़ा सा कम कर देना चाहिए, क्योंकि अब बहुत समय हो गया है, दिल्ली की जनता को बहुत परेशानी हो रही है।
बिल्कुल।
हालांकि किसान इस चीज़ को समझते हैं, लेकिन किसान ये कह रहे हैं कि हमारी समस्या भी बहुत बड़ी है, ये भव, हमारे भविष्य के लिए, हमारे जो बच्चे हैं उनके लिए नुकसानदेह है, ऐसा उनका कहना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन सरकार ये कह रही है कि किसान का जो भविष्य है, यानी कि उनके जो बच्चे हों, उनकी जो पीढ़ियां होंगी, उनके लिए भी कृषि बिल बहुत फायदेमंद रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, जैसा आप कह रही हैं कि कृषि बिल सरकार यही समझाने की बार बार कोशिश कर रही है कृषि बिल आगे आने वाले समय में बहुत फायदेमंद रहेगा किसानों के लिए, लेकिन किसान जो हैं वो इस बात को समझ ही नहीं रहे हैं। उनकी सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग है। और जैसा कि आपने काजोल बोला कि एक ऐसी जानकारी मिली कि तीन राज्यों से जो है वो दूध और सब्जी रोक दी जाएगी, उसकी सप्लाई जो है वो रोक दी जाएगी। हालांकि अभी ये कंफर्म नहीं है कि ये अफवाह है या एक सच्ची खबर है, क्योंकि जिस तरह से देखा जाए काजोल कि इस आंदोलन में आम जनता का भी जो है समर्थन किसानों को मिल रहा है।
हम्म बिल्कुल।
अगर ऐसा किसान करेंगे तो ये गलत एक हो पॉइंट होगा, क्योंकि आम जनता जब किसानों का साथ दे रही है और किसान अगर ये दूध और सब्जी की सप्लाई जो है वो रोक देंगे तो ये जाहिर सी बात है कि ये गलत होगा, क्योंकि जैसा आपने भी कहा कि दूध और सब्जी बहुत अहम चीज़ है और हर किसी का इस्तेमाल में आती है।
हम्म
हर सुबह सबसे नेसेसरी चीज़ जो है वो यही है हर घर में। तो अगर ऐसे में ये चीज़ें रोक दी जाएंगी, इनकी सप्लाई रोक दी जाएगी, वो गलत होगा। क्योंकि अब से अभी देखें तो दिल्ली के बॉर्डर पर, हरियाणा के बॉर्डर पर, पंजाब के बॉर्डर पर किसान जब से दो महीने पहले से आंदोलन पर बैठे हैं तो तमाम रास्ते जो हैं वो बंद हैं और ऐसे में आम जनता को पहले से ही कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अगर हम दिल्ली जाने की यहाँ से बात करें, नोएडा या कहीं से भी, यूपी से भी, तो भी कहीं बहुत सारा रास्ता बदल के जाना पड़ता है।
बिल्कुल।
और ऐसे ही हरियाणा या फिर पंजाब जाने के लिए बात करें तो भी, तो आम जनता जो है वो पहले से ही किसानों की वजह से ये चीजें जो है भुगत रही है, परेशानी भुगत रही है। ऐसे में अगर ये सप्लाई जो है ये बंद हो जाएगी दूध और सब्जी की, तो ये भी एक गलत चीज होगी, आम जनता को और ज्यादा परेशानियां होंगी।
बिल्कुल, और जिस तरह से Newz World India भी लगातार फील्ड में जाता है, चाहे वो Ghazipur Border हो, चाहे वो सिंघू बॉर्डर हो या फिर टीकरी बॉर्डर हो, हम लगातार एक एक अपडेट आप तक पहुंचाते रहते हैं।
बिल्कुल।
जिस तरह की तस्वीरें वहां पर बनी हुई हैं अभी भी वही है। किसान जो है वो ये तो कह रहा है कि इस कृषि बिल को कि ये काला कानून है, लेकिन अभी भी कुछ किसान ऐसे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं कि आखिर ये कृषि बिल उनके लिए कैसे फायदेमंद रहेगा, क्योंकि उन तक जो सही इन्फॉर्मेशन है वो पहुंचने ही नहीं दी जा रही है।
बिल्कुल।
तो ऐसे लोगों को भी चिन्हित किया जा रहा है, लगातार जांच तो की ही जा रही है।
बिल्कुल।
लेकिन दूसरी तरफ आज जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन में कहा है कि जो भी आपके पास जानकारी है या फिर कोई सुझाव है आप हमारे पास लाइए, सरकार का बात करेगी।
बिल्कुल।
सरकार ने बात करने से कभी इनकार नहीं किया है, सरकार आज भी बात करने के लिए तैयार है, लेकिन अब किसा, किसान जो हैं वो बात नहीं कर रहे हैं। आखिर क्या वजह है, क्या किसानों ने सोचा है, आगे उनकी क्या तैयारी है, क्या वाकई ये आंदोलन वो खत्म नहीं करेंगे, वाकई दो अक्टूबर तक या दो साल तक ये आंदोलन चलेगा, या आज की अपील से कोई फायदा, या फिर कि जो किसान जो हैं वो आज की अपील को मानेंगे, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है, देखना होगा। लेकिन पारुल, सबसे बड़ा बड़ा सवाल ये है और सबसे बड़ी बात ये है कि अपील ऐसी हमने लगातार देखी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार अपील कर रहे हैं और कई केंद्रीय मंत्री भी कर चुके हैं और उत्तर प्रदेश में तो कई तरह के जो आयोजन है वो भी किए गए थे किसानों को समझाने के लिए, कई तरह की रैलियां निकाली गई थी।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
देखिए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा हलचल देखी गई है, पूर्वांचल में उतनी नहीं देखी गई है, लेकिन अब ये जो आंदोलन है वो सिर्फ तीन राज्यों तक सीमित नहीं है, ये आंदोलन जो है वो पूरे देश में, देश भर में, जैसे कि हमने कुछ दिन पहले तस्वीरें भी देखी थी, महाराष्ट्र की तस्वीरें हमने देखी, केरल की हमने तस्वीरें देखी थी, वहां पर हाँ बिल्कुल उसका असर हमें देखा था।
बिल्कुल बिल्कुल। देश भर, बिल्कुल पूरे देश में है। बिल्कुल बिल्कुल। छह फरवरी को जो चक्का जाम का ऐलान किया गया था।
तो ऐसे में अब ज़रूरी हो जाता है कि इस आंदोलन पर कोई बड़ा फैसला लेना होगा, चाहे वो सरकार का हो चाहे वो किसानों का हो, कदम आगे बढ़ाना होगा। कदम आगे आप बढ़ाएंगे तभी कोई हल निकल सकता है, वरना हल नहीं निकलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये आंदोलन की वजह से आम जनता को तो दिक्कतें हो ही रही हैं, किसान खुद भी बेहद परेशान है। पारुल।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसा आप कह रही हैं फैसला लेना होगा, कदम आगे बढ़ाना होगा, ये बहुत ही ज़रूरी है, चाहे किसानों को करना पड़े या सरकार को करना पड़े, क्योंकि इस तरह से जो है वो चीज़ें कब तक ऐसे चलेंगी।
हम्म
सरकार अपनी उस पर अड़ी हुई है और किसान जो है वो अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। किसानों ने तो साफ तौर पर कह दिया है कि दो अक्टूबर या दो साल तक वो ऐसी इसी तरह से बैठे रहेंगे जैसे पिछले दो महीनों से बैठे हुए हैं। लेकिन सरकार जो है वो लगातार प्रयास कर रही है, वो कोशिश कर रही है कि किसी तरह से किसानों को मना ले, किसानों को समझा दे।
बिल्कुल पारुल, और हम चर्चा कर रहे हैं आज किसानों की, वैसे तो लगातार हम इस पर चर्चा कर ही रहे हैं, आ, हमारे तमाम सहयोगी जो है इस पर बात करते ही रहते हैं।
बिल
आज हम जुड़े हैं। पारुल, एक और चीज़ मुझे याद आई है कि आ, जिस तरह से जो किसान नेता हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बहुत तारीफ करते हैं, क्योंकि हमने देखा था कि इस आंदोलन का असर जो है अब विदेशों तक भी पहुंचा है।
जी।
जिस तरह के ट्वीट्स आए थे आपने देखा था और हमारे दर्शकों ने भी देखा था, हमने भी खबरें चलाई थी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो ऐसे में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सर हम झुकने नहीं देंगे। एक तरफ आप ये कहते हैं, दूसरी तरफ आप ये कहते हैं कि जो modi ji हैं वो हमारे लिए काम नहीं करते हैं, वो ये काला कानून लेकर आ रहे हैं, हमारे बारे में नहीं सोच रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
क्यों ऐसा दोगला रवैया या दोगला चेहरा क्यों सामने आ रहा है? क्या वाकई ये जो किसान हैं क्या चाहते क्या हैं, ये चीजें भी अभी क्लियर नहीं हो पा रही हैं पारुल।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसा आप सही कह रही हैं काजोल कि एकता की बात अगर हम करें तो एकता नहीं दिखती है किसानों में, और इसका जीता जागता एग्जाम्पल एक जो 26 जनवरी को भी निकला था, क्योंकि किसानों ने कहा था कि हम शांतिपूर्ण तरीके से ट्रैक्टर परेड निकालेंगे, लेकिन उसके बाद जो हिंसा हुई वो किसी से नहीं छुपी।
हम्म हम्म
तो एक एकता वाली अगर जो बात करें वो किसानों में नहीं है, क्योंकि rakesh tikait खुद कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जो है वो हमारे भी प्रधानमंत्री हैं, हम उनका सम्मान करते हैं, सर नहीं झुकने देंगे।
हम्म
लेकिन उसके बाद कुछ किसान ऐसे भी हैं जो गलत शब्द यूज करते हैं प्रधानमंत्री के लिए और उनके बारे में कुछ उल्टा बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं एकता की बात यहाँ पे बिल्कुल आती है कि किसानों के बीच में ही एकता नहीं है।
हम्म और एक आंदोलनजीवी शब्द का इस्तेमाल बहुत हो रहा है और अभी ट्रेंड भी कर रहा है ये आंदोलनजीवी। इसको समझना बेहद जरूरी है पारुल कि ये आंदोलनजीवी कौन है, आखिर ये आंदोलनजीवी कहाँ कहाँ दिखाई देते हैं और कैसे इनका अहम रोल है इस किसान आंदोलन में।
बिल्कुल।
देखिए पारुल, यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज के संबोधन में जो दिया था उन्होंने संसद में, उन्होंने चौधरी चरण सिंह का जिक्र किया।
बिल्कुल।
चौधरी चरण सिंह वो शख्सियत थे जो किसान नेता थे। आज भी किसान उन्हें पूछते हैं और किसान दिवस उन्हीं की वजह से मनाया जाता है।
बिल्कुल।
उन्होंने सिखों का जिक्र किया यहाँ पर, तो एक तरफ से उन्होंने किसानों को साथ दिया, दूसरी तरफ उन्होंने सिखों को भी साथ दिया है। कहीं ना कहीं मन में जगह बनाने की एक बार फिर से कोशिश हो रही है पारुल। तो ऐसे में आप देखना ये है कि इस अपील से किसानों पर कितना ज्यादा असर पड़ता है और क्या यह आंदोलन अब जल्द खत्म होगा या जिस तरह से किसान नेता लगातार कह रहे हैं कि किसान आंदोलन लंबा चलेगा, ये देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिलहाल के लिए हमारे साथ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए newz world India.